मुझसे बहुत लोग ये पूछते हैं कि मैं अपना पैसा invest कहाँ करता हूँ, and I always find this question very interesting, क्योंकि जब हम बहुत सारे लोगों की investment strategies को समझते हैं कि वो अपना पैसा कहाँ डालते हैं, किधर डालते हैं, क्यों डालते हैं, तो हमें एक तरीके से एक वर्ल्ड मैप, एक वर्ल्ड व्यू मिलता है कि हम अपने पैसे के बारे में कैसे सोच सकते हैं। मैं जैसे अपना पैसा invest करता हूँ, ज़रूरी नहीं है कि आपको भी वैसे ही करना है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखने की ये है दोस्तों कि आप जिस उम्र के हैं उस पर बहुत निर्भर करता है कि आप किस टाइप का रिस्क लेंगे और कहाँ अपना पैसा डालेंगे। फॉर इंस्टेंस, जब मैं काफ़ी यंग था और मैंने बस थोड़ा बहुत कमाना शुरू ही किया था, मुझे याद है मेरी पहली नौकरी में मुझे चौदह हज़ार रुपये महीना मिलते थे, और ये तब था जब मैं चौबीस साल का था। तो उस समय पे मैं काफ़ी रिस्क लेने के लिए तैयार था और मैं बहुत सारे stocks में डालता था। मुझे अभी भी याद है कि मैं बहुत ही ट्रेडिशनल लार्ज कंपनी stocks में पैसा भी नहीं डालता था। मैं छोटी-छोटी कंपनियों का जिसका नाम आपने कभी सुना भी नहीं होगा, क्योंकि मुझे कहीं से कोई स्टॉक टिप आ गया है, कहीं किसी ने बताया है कि ये ना स्टॉक बढ़ने वाला है, तो मैं लिटरली एक तरीके का सट्टा, एक तरीके का गैम्बल ही करता था। बहुत रिस्की होता था। मैं नहीं एडवाइस करूंगा ये करना, क्योंकि ये ट्रेडिंग का एक तरीका होता है। ये एक ऑनेस्टली अगर बोलूँ तो लत लगने वाली बात है, क्योंकि कभी भी आप में अगर बहुत पैसे बना लेंगे तो आपको लगेगा अरे वाह ये तो बहुत सही काम करता है, लेकिन उतनी ही आसानी से जितनी आसानी से आपने पैसे कमाए हैं आप गंवा भी सकते हैं। आज मैं चालीस साल का हूँ, मेरे पास एक परिवार है, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मेरे माँ बाप हैं, तो बहुत सारे ऐसे फ़र्ज़ हैं जिनको मुझे निभाना है। मोर इम्पोर्टेंटली मुझे फ्यूचर की प्लानिंग करनी है, क्योंकि किसी पॉइंट पे मैं कमा नहीं पाऊँगा, मेरे बच्चों की एजुकेशन, उनकी आगे की ज़िंदगी, वो सब प्लान करनी है। तो तीन चीज़ें हैं जो मैं करता हूँ। पहली चीज़, एक्चुअली इन तीन चीज़ों के बियॉन्ड जो पहली चीज़ है, और वो ये है कि मैंने अपना एक लाइफ इंश्योरेंस लिया हुआ है। ये लाइफ इंश्योरेंस इस ढंग से लिया गया है कि खुदा ना खास्ता अगर मुझे कुछ हो जाता है, which is in event of death या an event of permanent handicap या समथिंग, तो मुझे एक अमाउंट मिलेगा जो कि एक बहुत बड़ा अमाउंट है। उसके लिए मैं साल का बहुत ज़्यादा प्रीमियम देता हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि ये मेरे परिवार के लिए, मेरे फ्यूचर के लिए सबसे बेस्ट डिसीजन है, क्योंकि एक तो मुझे उससे इनकम टैक्स रिबेट मिल ही रहा है, जो कि ऑफ कोर्स छोटी सी चीज़ है, बट मोर इंपॉर्टेंटली मैं बिल्कुल ज़ीरो और वन तरीके से इसको सोच रहा हूँ कि अगर मैं मर गया तो मेरे परिवार के पास इतना पैसा होना चाहिए कि उनको कभी भी पैसे के बारे में सोचना ना पड़े, कभी भी। और मैंने उतने का ही एक टर्म इंश्योरेंस प्लान लिया हुआ है। और अगर मैं जिंदा रहा तो मुझे अपने ऊपर इतना तो यकीन है ही कि मैं जब तक जैसे भी करके कमाता रहूंगा, मैं उस पॉइंट तक अपने आप को, अपनी फैमिली को ले जाऊंगा। सो मैं, and this is not an advice which is coming from me, लेकिन मैं जो ये इंश्योरेंस प्लान्स होते हैं कि आप थोड़ा सा पैसा डालिए फिर आपको 10 साल बाद 15 साल बाद ये मिलेगा वो मिलेगा, उन सब में मैं अपना ये पैसा नहीं डालता हूँ। I would much rather invest it somewhere else, जिसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। मेरा एक बिल्कुल प्रोटेक्शन वाला प्लान है कि अगर मैं टपक गया तो मेरे परिवार को उतना पैसा मिलना चाहिए जितना कि हमेशा के लिए काफ़ी हो। That's the first step. अब मैं अपना पैसा invest कहाँ करता हूँ? तीन भागों में, इक्वल नहीं है, मैं बताऊंगा कैसे कैसे। अराउंड 40% ऑफ माई पैसा, ऑफ माई जो भी मैं इनकम कमाता हूँ, वो मैं ट्रेडिशनल लार्ज कंपनीज में डालता हूँ। ये एक तरीके की स्टेबिलिटी है या एक फाउंडेशन है। मैं उनके stocks खरीदता हूँ। कौन सी companies? TCS, Reliance, Infosys, Asian Paints. तो मैं एक इंडस्ट्री को देखता हूँ, उस इंडस्ट्री पे एक तरीका का बेट लेता हूँ कि मुझे क्या लगता है अगले 10-20 साल में ये इंडस्ट्री चलती रहेगी कि या नहीं। तो आईटी इंडस्ट्री एब्सोल्युटली अगले 20 साल तक चलती रहेगी। अगर आप फर्निशिंग के या होम डेकोर की बात करें तो एब्सोल्युटली चलती रहेगी, बल्कि बहुत ज़्यादा और चलेगी, क्योंकि अभी तो शुरुआत ही है। हिंदुस्तान में धीरे धीरे पैसे लोगों के पास आने शुरू हुए हैं। बहुत सारे और लोग हैं जो अपना घर खरीदेंगे, घर के पेंट करवाएंगे, फर्निशिंग करवाएंगे, वो सारी चीज़ें। पेट्रोकेमिकल्स चलती रहेगी, टेलीकॉम चलता रहेगा, रिटेल चलता रहेगा, so on and so forth. तो इनके जो मार्केट लीडर्स हैं मैं उनके ऊपर बेट लेता हूँ एंड उनके stocks खरीदता हूँ, not with the intention of selling it any time soon. कोई इंटेंशन नहीं है मेरा कि इन stocks को मैं 10 साल से पहले बेचूंगा, कोई इरादा नहीं है। मैं इन stocks को खरीद के भूल जाता हूं, कंप्लीटली भूल जाता हूं। मैं ना इनको फिर से देखता हूं, ना लॉग इन करके ये चेक करता हूं कि बढ़ा घटा, ये हुआ वो हुआ। मार्केट में जो हल्ला बोल हो रहा है उससे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मैंने ये पैसे डाल दिए हैं और अब 10, 15, 20 साल बाद जब बच्चों को एजुकेशन के लिए या मुझे किसी और ज़रूरत के लिए या रिटायरमेंट के लिए कोई भी पैसा चाहिए होगा, I will then monetize them and that will give me the money. तो ये मेरा 40% जाता है। फिर अराउंड 40 ऑड परसेंट मेरा जाता है मिक्स्ड stocks में, जो कि सबसे जाने माने stocks नहीं है, सबसे लार्ज कंपनीज में नहीं है, लेकिन एक investment स्ट्रैटेजी पे चल रहे हैं। तो एक investment स्ट्रैटेजी जो मैं काफ़ी रिसेंटली फॉलो करना शुरू किया हूँ वो है मोमेंटम स्ट्रैटेजी। मोमेंटम स्ट्रैटेजी बहुत ही इंटरेस्टिंग सी चीज़ है। वो ये बोलती है कि स्टॉक मार्केट में जब एक स्टॉक बढ़ रहा होता है ना, तो हमें लगता है कि यार बढ़ रहा है तो घटेगा, दैट्स ट्रू, लेकिन कुछ टाइम तक जो बढ़ता स्टॉक है ना वो बढ़ता रहता है, एक मोमेंटम होता है।
और बहुत सारे गुणी लोग हैं, ज्ञानी लोग हैं जो ये काम को समझते हैं। तो उन्होंने एक पोर्टफोलियो बनाया है मोमेंटम stocks का। वो ऐसे stocks जो ऑलमोस्ट हर रोज़ या हर हफ्ते अपने बेस्ट प्राइस को हिट किए जा रहे हैं, 52 वीक हाई जैसे बोलते हैं। एंड उसका एक तरीके से उन्होंने एक म्यूचुअल फंड बनाया है, एक ऐसा फंड जहां ये stocks हैं और उसको वो मेंटेन करके रखते हैं। अब मेरे पास ना इतना दिमाग है, ना इतना तजुर्बा है, ना इतना टाइम है, ना इतना एक्सपीरियंस है। तजुर्बा एक्सपीरियंस एक ही चीज़ होती है, लेकिन इंग्लिश हिंदी। तो मैंने बेसिकली ये जानने की कोशिश करी कि क्या ऐसे लोग हैं जो ये काम प्रोफेशनली करते हैं, 24 घंटे अपनी ज़िंदगी के इसी काम के बारे में सोचते रहते हैं, क्योंकि वो लोग इसको मुझसे ज़्यादा अच्छा कर सकते हैं। और अगर मैं जैसे म्यूचुअल फंड में हम पैसे डालते हैं, इन लोगों पे पैसा डालूंगा तो वो इसी मोमेंटम स्ट्रैटेजी से जितना भी मुझे रिटर्न डाला सकते हैं वो दिलाएंगे। एंड इसके चलते मुझे पता चला smallcase के बारे में। ये एक एडवर्टाइजमेंट नहीं है, मैं जेन्युइनली बिलीव करता हूँ कि ये प्रोडक्ट बहुत ही खूबसूरत प्रोडक्ट है। अगर आपने ज़ेरोधा का नाम सुना है, जो कि इंडिया का नंबर 1 स्टॉक ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां आप stocks खरीद सकते हैं या बेच सकते हैं, ज़ेरोधा, तो उन्हीं की एक इन्वेस्टेड कंपनी है जिसका नाम है smallcase। Smallcase में क्या होता है कि जो लोग investment प्रोफेशनल्स हैं वो अपना एक smallcase बनाते हैं, एक ऐसा कॉम्बिनेशन ऑफ stocks जहां एक investment strategy के चलते वो उन stocks को एक्यूमुलेट करते हैं और फिर लोगों से बोलते हैं आप इस स्ट्रैटेजी के पीछे पैसा डलाइए। तो आप वही stocks खरीदेंगे जो हमने इस स्ट्रैटेजी में डाले हुए हैं। जब हम बोल, बेचने के लिए बोलेंगे आप उनको बेच देंगे, जब हम कुछ और खरीदने के लिए बोलेंगे आप खरीद लेंगे। ये सब कुछ आप हमारे कहने पे करेंगे, लेकिन आप हमेशा इन कंट्रोल रहेंगे, which I think is brilliant. क्योंकि म्यूचुअल फंड में मेरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि वो एकदम ब्लैंक है, मुझे कोई आइडिया नहीं है कि क्या चल रहा है। कोई फंड मैनेजर है, वो कोई स्टॉक बेच रहा है, कोई खरीद रहा है, I have zero control, zero visibility, and कम से कम पर्सनली मुझे वो सही नहीं लगता, क्योंकि I would love to know कि क्या चल रहा है, कब चल रहा है, क्या हो रहा है, so on and so forth. तो smallcase पे आप जाके, अगर आप लो रिस्क इन्वेस्टर हैं कि आप ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहते, तो आप ट्रेडिशनल कंपनीज में invest कर सकते हैं। तो बहुत सारे लोग हैं जो लो रिस्क स्मॉल केसेस बनाते हैं, बहुत सारे लोग हैं जो मीडियम रिस्क स्मॉल केस बनाते हैं, और बहुत सारे लोग हैं जो हाई रिस्क स्मॉल केस बनाते हैं। मोमेंटम स्ट्रेटेजी जो है वो हाई रिस्क स्मॉल केस में आती है और हाई रिस्क में आती है। तो उन्हीं में से कुछ स्मॉल केसेस हैं जिनको मैंने साइन अप किया हुआ है, and 40% of my time just goes towards that, and फिर 20% गोज टुवर्ड्स स्टार्टअप्स जो सबसे रिस्की है। क्योंकि जब आप एक स्टार्टअप में पैसा डालते हैं तो आप बिल्कुल रेस्ट अश्योर्ड रहिए कि वो पैसा आप गंवा चुके हैं। बहुत ही मिरेकुलस कुछ ऐसा होगा कि 1 या 2% स्टार्टअप्स होते हैं जो इस अर्ली स्टेज में सक्सेसफुल होते हैं। मैं एक एक्टिव एंजल इन्वेस्टर नहीं हूं क्योंकि मैं डायरेक्टली invest नहीं करता, मैं एक नेटवर्क के थ्रू invest करता हूं। बहुत सारे ऐसे नेटवर्क्स हैं, एंजल लिस्ट है, लेट्स वेंचर है। बट अगर आप अपने ट्वेंटीज़ में हैं, the lesson that you can take away from how I invest is, number one, सिक्योर योर बेस, ताकि अगर खुदा ना खास्ता कुछ हो जाए तो आपकी जो भी जिम्मेवारियां हैं उनकी देखभाल करने के लिए किसी और को काम ना करना पड़े, आप उसको इंश्योर करेंगे। तो अगर आपने कोई डेट लिया हुआ है आप उसको इंश्योर करेंगे, अगर कोई लोन लिया हुआ है तो उसको इंश्योर करेंगे। अगर आप एक इंश्योरेंस प्लान ले सकते हैं जो अगर आप लेट्स से 22 के हैं और आपको ऐसा लगता है कि यार मैं अगले 20 साल में अगर जिंदा रहा तो उतने पैसे कमा लूंगा जितने मेरे परिवार के लिए काफ़ी होंगे, तो मुझे अब 20 साल के लिए एक इंश्योरेंस प्लान चाहिए, क्योंकि 20 साल के अंदर अगर कुछ हो गया खुदा ना खास्ता तो मुश्किल में पड़ जाएंगे, तो आप उसके लिए प्लान लेंगे। अगर आपको लगता है कि वो 30 साल के लिए है तो आप 30 साल के लिए प्लान लीजिए, so on and so forth. दूसरा, अगर आप इतने यंग हैं तो आप रिस्क लविंग हो सकते हैं। अब रिस्क का मतलब ये नहीं है कि आप सट्टा मार रहे हैं, रिस्क का मतलब ये नहीं है कि आप लिटरली गैम्बल कर रहे हैं। इसका मतलब ये है कि आप रोजमर्रा के ऊंच नीच पे ना कंफर्टेबल हैं, आप एकदम भावुक होके रिएक्ट नहीं करना शुरू कर देंगे। आप ये नहीं बोले ओ मार्केट डाउन हो गई सब कुछ बेच दो, ओ मार्केट बढ़ रही है सब कुछ खरीद लो, because that is not how a sane investor works. An investor, a value investor वो होता है जो लॉन्ग टर्म invest करता है और वैल्यू के बेसिस पे invest करता है कि मुझे ये लगता है कि इस कंपनी में वैल्यू है जो ये कर रही है, जिस हिसाब से इसके फाइनेंशियल्स चल रहे हैं। तो कुछ कंपनियां हैं जो कभी भी आपको एक तरीके से धोखा नहीं देंगी। जो लार्ज कंपनीज हैं, अगर आप टॉप 10, टॉप 15 कंपनीज देखेंगे, एच डी एफ सी हो गया, रिलायंस हो गया, टी सी एस, इन्फोसिस, विप्रो, ये सारी बहुत ही स्टेबल सिक्योर कंपनीज हैं। इनका रेट ऑफ रिटर्न इतना ज़्यादा नहीं होगा, लेकिन आप अगर इनमें invest करेंगे 10 साल तक, you will definitely get far more than any fixed deposit, far more than any other risky asset that you may want to bite into. And फिर अपना थोड़ा सा पैसा थोड़े रिस्क में डालिए। Sign up for small cases which could be high risk, medium risk, and you don't have to then think कि कैसे करें क्या करें, क्योंकि लोग हैं जो हर रोज चौबीसों घंटे यही काम कर रहे हैं और आप कभी भी उनसे स्मार्ट नहीं बन सकते। तो अपने अंकल, अपने पापा, अपने चाचा से ये पूछना बंद करिए, क्योंकि उन्हें ज़्यादा नहीं पता, जो लोग ये करते हैं उन्हें पता है। Ride on their experience, their credibility, because that is the best way to do it. अगर कोई भी आपके पास सवाल है मेरे इन्वेस्टमेंट्स, investment स्ट्रैटेजी तो नहीं बोलूंगा, बट जो भी मैं जिस ढंग से भी invest करता हूं उसके बारे में, तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिखिए। अगर आपको ये सारे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं जब भी एक वीडियो डालूंगा आपको तभी पता चलेगा जब आपने सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को क्लिक किया होगा। Thank you so much, all the best.
अभी के अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि अगर कोई भी नया वीडियो आए आपको उसके बारे में पता चले।